Question No. 169 में क्या दिया है? If x is subtracted from each of the numbers 20, 37, 54 and 105, then the numbers obtained in this order are in proportion. What is the mean of 7x-5 and x plus 1? इस टाइप का question बहुत आता है. कैसे करेंगे देख लिजए? उसके पहले हम एक देख लेते हैं जो बहुत ही famous result है कि अगर a by b equal to c by d होई. ध्यान रहे, यह होना चाहे है. then आप लिख सकते हो a by b equal to c by d numerator को add कर सकते हैं a plus c by b plus d numerator को subtractive ही कर सकते हैं मतलब कि a minus c by d minus d इसी का यूज़ हम लोग करने वाले हैं इदर. Question में क्या दिया है? कि अगर 20 में से x minus किया और 37 में से x minus किया यह equal होगा 54 minus x और 105 minus x का अगर यह equal है तो difference के equal भी होगा minus करेंगे तो कितना आ जाएगा 34 और इधर कितना आ जाएगा 68 बहुँ सो दोबर में चला गिया a है 1 by 2 cross multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा 40 minus अच्छा इन दोनों का multiply कर रहे हैं first and last को 40 minus 2x का value आ गया है 37 minus x तो x का value आ गया 3 x का value 3 है हमें क्या चाहिए देख लेते हैं हमें जो चाहिए वो चाहिए root 7x minus 5 and x plus 1 21 minus 5 16 into 4 हो गया इसका square root कितना हैगा 8 इस question का सही answer क्या है 8 तो अगर आपको यह solution पसंद आया है तो चैनल को जरूर subscribe करें और हाँ यहाँ पर आपको सारे best way q का solution मिल जाएगा thank you